हेलो दोस्तों, welcome back to our channel. आज का वीडियो किसानों के लिए रहने वाला है। किसानों के लिए एक नई अपडेट आई है, एक ताज़ा खबर आई है। आज के इस वीडियो के माध्यम से आपके साथ शेयर करूंगा। और ख़बर ये है कि जिन जिन किसानों ने merifasalmerabyoraonlineregistration किया था तो उनके लिए अब एक नया ऑप्शन सरकार ने यहाँ पे डाल दिया है वेबसाइट पे। उस ऑप्शन में आपको क्या बताना है, आपको ये बताना है कि आप अपनी फसल को मंडी में कब लेके जाएंगे। एक तो आपको अनुमानित समय बताना है कि किस टाइम पे आप अपनी फसल को बेचने जाएंगे मंडी में। दूसरा आपको ये बताना है कि आप जो फसल बेचने के बाद जो पैसे आएंगे आपके पास, वो आप डायरेक्टली अपने बैंक खातों में सरकार की तरफ से पाना चाहते हैं या फिर आढ़ती के माध्यम से आप वो पैसे पाना चाहते हैं। साथ ही आपको मंडी की डिटेल भी जो है भरनी है इस वेबसाइट पर जाकर कि जिस टाइम पे आपने Registration किया था उस टाइम पे आपने जो डिटेल भरी थी अगर सेम वही रखनी है तो वो ऑप्शन भी आप आपको भरना होगा। और अगर आप किसी दूसरी मंडी में अपनी फसल को बेचना चाहते हैं कहीं पर भी किसी भी जगह किसी दूसरे ज़िले में जाकर या, तो वो भी आप यहाँ अब जो नए Registration जो प्रोसेस आपको फिल करनी है उसके माध्यम से आप कर सकते हैं। तो कम्प्लीटली वीडियो के माध्यम से आपको बताऊंगा कि कैसे कैसे आपको ये सारा चीज़ जो है फिलअप करनी है या जो online के माध्यम से आपको Registration जो है करना है। अगर आप इंटरेस्टेड हैं इस जानकारी के तो वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखें। जो लोग चैनल पर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि इस तरह की कोई भी इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन आपसे मिस ना हो। तो ज़्यादा समय ना लेते हुए चलिए करते हैं वीडियो को शुरू। ये देखिए, मैंने जो fasal dot Haryana dot G O V dot in ये जो ऑफिशियल वेबसाइट है गवर्नमेंट ऑफ हरियाणा का, जो फसल से रिलेटेड जो विभाग है, merifasalmerabyoraonlineregistration जिस वेबसाइट पर आपने किया था उसी वेबसाइट को मैंने ओपन किया हुआ है। अब जब आप इस वेबसाइट को ओपन करेंगे अपने मोबाइल में, लैपटॉप में या कंप्यूटर में, तो इस तरह की विंडो आपके सामने ओपन हो जाएगी। इस विंडो में आपको नीचे की तरफ जाना है। यहाँ पे आपको दो तरह के ऑप्शन दिखाई देंगे। एक ऑप्शन है कि मंडी में फसल लाने का अनुमानित सप्ताह चुने, यानी कि एक्सपेक्टेड जो टाइम है, टेंटेटिव टाइम आपको यहाँ पे भरना है, टेंटेटिव डेट भरनी है कि इस डेट से इस डेट के बीच में या इस सप्ताह के बीच में आप अपनी फसल को मंडी में लेके जाएंगे। साथ ही आपको ये ऑप्शन भी भरना है कि आप पैसे आढ़ती के माध्यम से लेना चाहते हैं या सरकार के माध्यम से डायरेक्टली अपने बैंक खाते में पाना चाहते हैं। तीसरा ऑप्शन आपको भरना है कि आप मंडी में कौन सी मंडी में अपनी फसल बेचना चाहेंगे। तो ये सारे ऑप्शन वही किसान भरेगा जिन्होंने पहले से अपनी फसल का Registration किया हुआ है या पहले से अपनी फसल का ब्यौरा दर्ज किया हुआ है।
दूसरा ऑप्शन यहाँ पे पंजीकरण का ऑप्शन है, वही जो कि पहले मैंने ऑलरेडी वीडियो बनाया था कि merifasalmerabyoraonlineregistration कैसे करें। तो ये दूसरा ऑप्शन है अपनी फसल का ब्यौरा दर्ज करने के लिए। जिन किसानों ने अभी तक अपनी फसल का ब्यौरा दर्ज नहीं किया है किसी भी कारणवश, तो वो 25 सितंबर तक इसकी जो लास्ट डेट बढ़ा दी गई है, 25 सितंबर तक आप अपनी फसल का ब्यौरा दर्ज कर सकते हैं। तो आज का वीडियो हमारा फर्स्ट ऑप्शन को लेकर रहने वाला है कि मंडी में फसल लाने का अनुमानित सप्ताह जो चूज करने वाला ऑप्शन है उसको कैसे आपको फिल करना है, ये आज के वीडियो में मैं बताने वाला हूँ। इसके लिए जिन जिन किसानों ने Registration किया था उनके पास मोबाइल नंबर पर मैसेजेस भी गवर्नमेंट की तरफ से भेज दिया गया है, एग्री हरियाणा डिपार्टमेंट की तरफ से भेज दिया गया है कि अगर आप अभी ये ऑप्शन भर देते हैं तो आप अपनी मनपसंद जो है समय पर अपनी फसल को बेच पाएंगे, या फिर 9 अक्टूबर के बाद जैसे ही सरकार को टाइम स्लॉट अवेलेबल होगा उसके हिसाब से आपको अपनी फसल बेचनी होगी। तो देख लेते हैं वीडियो के माध्यम से कि कैसे आप जो है अपनी फसल लाने का अनुमानित समय भर सकते हैं। इसके लिए हमें जो फर्स्ट ऑप्शन है उस पर क्लिक करना होगा। मैं क्लिक करके आपको दिखा देता हूँ। ये देखिए, ये मैंने क्लिक कर दिया है। तो जब आप क्लिक करेंगे तो नेक्स्ट विंडो यहाँ पे ओपन हो जाएगी। नेक्स्ट विंडो में आप देखेंगे कि आपको या किसान को अपना मोबाइल नंबर यहाँ पे सर्च बॉक्स में भरना होगा। उसके बाद ये कैप्चा कोड जो दिया हुआ है वो आपको सेकंड बॉक्स में भरना होगा। तो इस, उसके बाद ये जो जारी रखे का बटन है इस पे आपको क्लिक करना होगा। जैसे ही आप जारी रखे के बटन पे क्लिक करेंगे तो वन टाइम पासवर्ड आपके मोबाइल नंबर पर भेज दिया जाएगा। उसके बाद उस वन टाइम पासवर्ड को आपको ओटीपी वाले बॉक्स में फिल करना होगा और उसके बाद आप जो है साइट में एंटर कर जाएंगे, जहां से आप जो है अपनी जो online Registration की जो प्रक्रिया है उसको कर पाएंगे। तो यहाँ पे मैं अपना मोबाइल नंबर फिल कर देता हूँ, उसके बाद कैप्चा कोड फिल कर देता हूँ। ये देखिए, यहाँ पे मैं अपना मोबाइल नंबर यहाँ पे फिल कर रहा हूँ अभी। ये देखिए, वन टाइम पासवर्ड मेरे मोबाइल नंबर पर आ चुका है, उसको मैं यहाँ पे फिल कर देता हूँ। जो भी वन टाइम पासवर्ड आपके मोबाइल नंबर पर आएगा उसको आपको यहाँ पे फिल करना है और उसके बाद सब जारी रखे के बटन पे क्लिक करना है, जो कि मैं क्लिक करके आपको दिखा देता हूँ। जैसे ही आप ये जारी रखे के बटन पे क्लिक करेंगे तो नेक्स्ट विंडो यहाँ पे ओपन हो चुकी है। इसमें देखिए सबसे ऊपर नज़र आएगा आपको मंडी में फसल लाने का अनुमानित सप्ताह चुने, यानी कि ये डिटेल आपको यहाँ पे भरनी है। आपकी कुछ बेसिक डिटेल्स यहाँ पे पहले से ये ले लेता है, जैसे कि पर्सनल इन्फॉर्मेशन में आपका नाम, आपके फादर का नाम, आपका मोबाइल नंबर, ये सारी चीज़ें आपको यहाँ पे भरने की ज़रूरत नहीं है। उसके बाद आपके पास दूसरा ऑप्शन ये है कि क्या आप फसल का, ये देखिए यहाँ पे दूसरा ऑप्शन है कि क्या आप फसल का भुगतान या पेमेंट सीधे डायरेक्ट लेना चाहते हो या आढ़ती के माध्यम से लेना चाहते हो। तो इसमें आप अपनी सहूलियत के हिसाब से भर सकते हैं कि आप डायरेक्टली बैंक खाते में अपनी पेमेंट पाना चाहते हैं या फिर आढ़ती के माध्यम से आप लेना चाहते हैं। इनमें से कोई भी ऑप्शन आप चूज़ कर सकते हैं। मान लो मैं यहाँ पे आढ़ती के माध्यम से कर देता हूँ, ये देखिए ये मैंने कर दिया है। उसके बाद नीचे की तरफ जाएंगे आप तो यहाँ पे मंडी और आढ़ती की इन्फॉर्मेशन आपको यहाँ पे देनी होगी, जिसमें यहाँ पे आप जो है ज़िला चूज़ कर सकते हैं, उसके बाद मंडी चूज़ कर सकते हैं। उसके बाद जैसे ही आप ज़िला और मंडी चूज़ करेंगे तो यहाँ पे रजिस्टर्ड जो आढ़ती होंगे उनकी लिस्ट पूरी की पूरी यहाँ पे आ जाएगी, उसमें से आप जो है कोई भी चूज़ कर सकते हैं। ये देखिए मैं आपको फॉर एग्जांपल दिखा देता हूँ, जैसे कोई भी आप ज़िला यहाँ पे चूज़ कीजिए, उसके बाद मंडी आप चूज़ कीजिए और यहाँ पे आप देखेंगे कि आढ़तियों की जो डिटेल यहाँ पे काफ़ी सारी आढ़तियों की डिटेल्स यहाँ पे आ चुकी है। इनमें से जिस भी आढ़ती के माध्यम से आप पैसे पाना चाहते हैं तो वो आप जो है यहाँ पे चूज कर सकते हैं। उसके बाद आप जो है अपनी फ़सल को कहाँ पे बेचना चाहते हैं, जैसे कि आपने जो जब भी आपने डिटेल भरी होगी या अपनी फ़सल का ब्यौरा दर्ज किया होगा तो आपने फ़सल भी वहाँ पे दर्ज की होगी। जैसे कि मैंने अब बाजरा की फ़सल यहाँ पे दर्ज की हुई है, तो इस फ़सल को आप किस मंडी में, किस ज़िले में और किस आढ़ती के पास बेचना चाहते हैं वो ये डिटेल आपको यहाँ पे फिल करनी है। यहाँ पे आपको ज़िला चूज़ करना है, जैसे कोई भी ज़िला आप यहाँ पे चूज़ कर सकते हैं। उसके बाद मंडी आपको चूज करनी है। उसके बाद है यहाँ पे तीसरे ऑप्शन में मेन मंडी, परचेज सेंटर या सब यार्ड, यहाँ पे दो, दो ऑप्शन यहाँ पे दिए हुए हैं, तो यहाँ पे कोई भी ऑप्शन आप चूज़ कर सकते हैं। उसके बाद अगेन आढ़ती की डिटेल आपको यहाँ पे चूज़ करनी है। तो ये सारी चीज़ें चूज़ करने के बाद उसके बाद आपको टाइम यहाँ पे डिसाइड करना है कि आप कौन से सप्ताह में फ़सल को मंडी में लाना चाहते हैं। अब सप्ताह की बात अगर करें तो सरकार का अभी प्रयास चल रहा है कि 25 सितंबर से खरीद जो है स्टार्ट कर दी जाएगी सभी फसलों के लिए। अगर फूड कॉरपोरेशन ऑफ इंडिया यानी कि ये सेंट्रल गवर्नमेंट का एक ऑर्गेनाइजेशन है, अगर ये परमिशन दे देता है राज्य सरकारों को तो 25 सितंबर से स्टार्ट हो जाएगी फसल की खरीद। अगर परमिशन नहीं मिलती है तो उसके बाद जो आपको टाइम स्लॉट देना है वो आप देख सकते हैं कि 5 अक्टूबर से 10 अक्टूबर के बीच आप लेके जाना चाहते हैं, या फिर 12 अक्टूबर से 17 अक्टूबर के बीच, 19 अक्टूबर से 24 अक्टूबर के बीच, 26 अक्टूबर से 31 अक्टूबर, तो ये आप यहाँ से चूज़ कर सकते हैं। अगर आप 1 अक्टूबर से पहले यानी कि 25 सितंबर से 1 अक्टूबर के बीच लेना लेके जाना चाहते हैं अपनी फसल को, तो आप जो पहले पे टिक मार्क कर सकते हैं। अगर आप दूसरे वीक में लेके जाना चाहते हैं तो दूसरे पे टिक मार्क करना है।
और यहाँ पे देखना एरिया रजिस्टर्ड एकड़ में जितना मैंने फसल के Registration के दौरान भरा था तो वो यहाँ पे शो करेगा। तो ये सारी चीज़ें भरने के बाद आप जो है यहाँ पे सबमिट के बटन पे क्लिक कर दीजिएगा। दो बार सबमिट के बटन पे आपको क्लिक करना होगा, एक बार ऊपर जिसमें आप जिस माध्यम से पैसे प्राप्त करना चाहते हैं, दूसरा नीचे जिस सप्ताह में आप अपनी फसल को बेचना चाहते हैं, जब आपकी फसल पककर तैयार होगी तो एक्सपेक्टेड टाइम आपको बताना है कि इस टाइम पर आप अपनी फसल को मंडी में लेके जाएंगे। तो ये जो है एक online प्रोसेस करनी है उन सभी किसानों को जिन्होंने अपनी फसल का ब्यौरा दर्ज किया था या merifasalmerabyoraonlineregistrationfasalbachenekliyeanumanitsamay किया था, तो उनके लिए बहुत ही ज़रूरी है। अगर आप ऐसा नहीं करेंगे तो फिर आपकी जो फसल है उसको बेचने की जो प्रक्रिया है सरकार अपने हिसाब से करेगी। सरकार के पास जब मंडियों में टाइम अवेलेबल होगा या एक स्लॉट, टाइम स्लॉट अवेलेबल होगा, तभी वो आपके पास जो है मैसेज भेजेंगे कि आप अपनी फसल को लेके आएँ। अगर आप अपने हिसाब से यहाँ पे, अ, टाइम डाल देते हैं तो उसी टाइम के बिटवीन जो है सरकार की तरफ से आपको मैसेज आएगा कि आप अपनी फसल को मंडियों में लेके जा सकते हैं। तो आज के वीडियो में बेसिकली यही इन्फॉर्मेशन देनी थी सभी किसानों को, सभी फार्मर्स को कि इस तरह से आप जो है अपनी फसल को मंडी में ले जाने का टाइम भर सकते हैं, अनुमानित समय आप भर सकते हैं। प्लस आप ये भी भर सकते हैं कि आप पैसे आड़ती के माध्यम से प्राप्त करना चाहते हैं, सरकार के माध्यम से डायरेक्टली बैंक खाते में प्राप्त करना चाहते हैं, तो ये आपके अपने ऊपर डिपेंड करता है। तो आज की इन्फॉर्मेशन अगर पसंद आई है तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें। साथ ही इस तरह की इन्फॉर्मेशन पाना चाहते हैं Shiksha Jobs और गवर्नमेंट की जितनी भी योजनाएं हैं उनसे जुड़ी हुई, तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि इस तरह की कोई भी इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन आपसे मिस ना हो। तो आज के इस वीडियो में इतना ही। एक ऐसे ही नए वीडियो नए कंटेंट के साथ फिर मिलेंगे। तब तक के लिए बाय बाय। जय हिंद, जय भारत।